Hello everyone, hello dear ATPians, welcome to ATP star Kota. कैसे हैं आप सब? होपिंग that आप सब बहुत बहुत अच्छे हो गए। सर आज के बुल्सआई वीडियो में आप सभी के लिए जो कॉन्सेप्ट मैं लेकर आया हूं, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है लेकिन स्टूडेंट्स को बड़ा परेशान करता है, जिसका नाम है रिंग एक्सपेंशन। रिंग एक्सपेंशन कैसे होती है उसकी सारी ट्रिक्स सब फंडेज में इस छोटे से वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। होपिंग that आपको बुल्सआई सीरीज में बहुत बहुत मजा आ रहा होगा। चलिए सीधा स्टार्ट करते हैं with the ring expansion concept. देखिए रिंग एक्सपेंशन नाम से ही पता लग रहा है, इसमें रिंग का साइज पहले से इंक्रीज हो जाता है। अब एक बात बताइए, रिंग का जो स्टेबिलिटी ऑर्डर होता है वो अपने को ज़रूर पता होना चाहिए। रिंग का जो स्टेबिलिटी ऑर्डर होता है वो सबसे स्टेबल रिंग होती है सिक्स मेंबर्ड, फिर फाइव, फिर होता है सेवन, फिर होता है फोर, फिर होता है थ्री। अब यहाँ पे अगर हम बात करें कि रिंग एक्सपेंशन कहाँ कहाँ हो सकता है, तो एज you can see कि भाई इन सभी की जो भी छोटी रिंग्स है उनकी इच्छा होगी कि यार वो बड़ी रिंग बने, बड़ी रिंग बने। सबसे स्टेबल जो सबसे खुश है वो है सिक्स मेंबर रिंग, है ना, तो उसको तो रिंग एक्सपेंशन की जरूरत है ही नहीं। तो रिंग एक्सपेंशन की जरूरत किसको है? फाइव को, फोर को और थ्री को। सेवन को क्यों नहीं है? अरे भाई सेवन को रिंग को एक्सपेंड करोगे तो एट बन जाएगा और एट की स्टेबिलिटी और भी कम होती है, है ना। तो यहाँ पे फाइव, फोर एंड थ्री। तो पहली चीज आप सभी को क्लियर है कि ring expansion can take place in three, four and five membered rings. Three, four and five membered rings में ही रिंग एक्सपेंशन होता है। कोई कोई केस है, रेयर केस है जिसमें सिक्स मेंबर्ड भी एक्सपेंड कर जाता है, पर हम रेयर केसेस की बात नहीं कर रहे हैं। तो यार देखो थ्री, फोर, फाइव में हो सकता है। अब सवाल आता है कब होता है और कैसे होता है, तो उसका ट्रिक भी आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूं। तो यार देखिए उसका ट्रिक क्या होता है, उसका फंडा क्या होता है, वो ये होता है कि जैसे मान लीजिए हमारे सामने है फोर मेंबर्ड रिंग और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है। तो कंडीशन ऐसा होता है कि थ्री, फोर या फाइव मेंबर रिंग अगर है और उसके साथ जुड़े हुए एटम पे, डायरेक्टली जुड़े हुए एटम पे अगर पॉजिटिव चार्ज हो तो ring expansion will take place. क्योंकि देखिए आप सभी जानते हो यहाँ पे दूसरा शिफ्टिंग भी पॉसिबल है, यानी यहाँ पे वन टू हाइड्राइड शिफ्ट भी तो पॉसिबल था, ये प्लस यहाँ से यहाँ आता और हाइड्राइड वहां पे चला जाता, ये भी तो हो सकता था ना। तो यहाँ पे इन दोनों में जब कंपटीशन हुआ तो कौन जीतेगा? रिंग एक्सपेंशन जीतेगा। तो आपने क्या कंडीशन समझा, क्या कंडीशन जाना याद रखिए, सिर्फ वीडियो देखने से काम नहीं चलेगा, आपको साथ में नोट्स बनाने चाहिए, की पॉइंट्स लिखने चाहिए, तभी आपको फायदा होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि रिंग का साइज फोर है और फोर के बगल में प्लस है, इसका मतलब रिंग एक्सपेंशन होगा। सिमिलरली अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे, जैसे कि मान लीजिए थ्री मेंबर्ड है और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, मान लीजिए यहाँ पे फाइव मेंबर्ड रिंग है और फाइव मेंबर्ड रिंग के जस्ट बगल में यहाँ पॉजिटिव चार्ज है, इन सभी केसेस में ring expansion will take place. Now the question is, कैसे भैया, क्या होगा, कैसे होगा रिंग एक्सपेंशन? तो आइए देखते हैं रिंग एक्सपेंशन कैसे होता है। तो देखिए सिंपली याद रखिए, रिंग एक्सपेंशन भी एक तरह का वन टू शिफ्ट ही होता है। वन टू शिफ्ट का मतलब ये है कि कैटायन जो है वो बगल वाली पोजीशन पे आएगा, यानी अगल बगल एडजेसेंट पोजीशन पे आएगा। तो पॉजिटिव चार्ज अभी यहाँ है तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आएगा, इस पोजीशन पे आएगा। अब यहाँ पॉजिटिव चार्ज तभी आएगा जब यहाँ से कोई बॉन्ड टूटेगा। अब कौन सा बॉन्ड टूटेगा? हाइड्राइड शिफ्ट यहाँ हो नहीं सकता, तो बचा क्या? तो ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर आप सभी को दिखाई दे रहा है, ये इलेक्ट्रॉन पेयर शिफ्ट होके ब्रेक होके यहां जाएगा प्लस चार्ज की ओर। एरो पे ध्यान दीजिएगा कैसे ये पाई बॉन्ड, ये सिग्मा बॉन्ड यहां से टूट के इलेक्ट्रॉन पेयर यहां जा रहा है। अब क्या बनेगा वो बताने से पहले मैं इसका ट्रांजिशन स्टेट आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। इसका जो ट्रांजिशन स्टेट है उसमें क्या हो रहा है, ये वाला बॉन्ड टूट रहा है और ये वाला बॉन्ड बन रहा है। तो यहां पे मैं लिखूंगा बीबी क्योंकि बॉन्ड ब्रेकिंग हो रहा है, यहां पे मैं लिखूंगा बीएफ, ठीक है। तो बीएफ का मतलब भाई सिर्फ बॉयफ्रेंड नहीं होता, बीएफ का मतलब बॉन्ड फॉर्मेशन भी होता है। तो यहाँ पे बॉन्ड ब्रेकिंग हो रहा है, यहाँ पे बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा है। यहाँ पे बॉन्ड टूटने की वजह से इस पर्टिकुलर कार्बन पे चार्ज अपीयर होना शुरू हो गया है, इसलिए मैंने डेल प्लस लिखा है। और यहाँ पे चार्ज कम होता जा रहा है क्योंकि इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शिफ्ट होता जा रहा है। ये प्रोसेस होते होते eventually what you get is कि भाई ये बॉन्ड यहां से टूट जाएगा और यहां बॉन्ड बन जाएगा। जहां से टूटा, जिस पॉइंट पे ध्यान दीजिए, वहां पे क्या आ गया, प्लस आ गया, इस पॉइंट पे प्लस चार्ज आ गया। अब देखो ये दिखने में थोड़ा अजीब सा लग रहा है, तो इसी को ठीक से संस्कारी तरीके से अगर मैं दिखाऊंगा तो आ जाएगा कुछ ऐसा, simply five member ring with positive charge. तो आप देख सकते हो कि पहले से कैटायन के अल्फा हाइड्रोजन भी बढ़ गए हैं, हाइपर कॉन्जुगेशन भी इंपैक्टफुल हो गया है, उसके अलावा यहाँ पर रिंग का साइज भी बढ़ गया है। फायदा क्या होता है रिंग का साइज बढ़ने से? आप सभी जानते हो एंगल स्ट्रेन पहले से डिक्रीज होता है, जिस कारण इक्विलिब्रियम फॉरवर्ड में शिफ्ट होता है, यानी रिएक्शन फॉरवर्ड में जाती है। तो इस तरीके से होता है भाई। यही सेम फंडा यहां पे भी एप्लीकेबल होगा और यहां पे भी एप्लीकेबल होगा। एक मैं कर रहा हूं, एक आप भी करके देखिएगा, क्योंकि बिना किए कुछ नहीं होगा, है ना। यूट्यूब पे सिर्फ वीडियोस देखते रहने से काम नहीं चलता बच्चों, समझ रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे इसको करना है, पहली चीज मैं बता देता हूँ, थ्री मेंबर रिंग में ये जो पर्टिकुलर कैटायन होता है, ये काफी फेमस कैटायन है। इसमें डांसिंग रेजोनेंस का कॉन्सेप्ट भी बोलते हैं, सीपीएम कैटायन भी बोलते हैं। इसका वीडियो अगर आप चाहते हो कि मैं लेकर आऊँ तो मैं लेकर आ भी जाऊंगा, ठीक है, कि क्या फंडा इसका रहता है। तो सीपीएम कैटायन साइक्लोप्रोपाइल मिथाइल होता है, ये ऑलरेडी काफी स्टेबल होता है ना, बट स्टिल रिंग एक्सपेंशन यहाँ हो सकता है, स्टिल हो सकता है। कैसे होगा, वही सेम फंडा याद रखिए, वन टू शिफ्ट है, ट्रिक समझिए। प्लस चार्ज बगल में आएगा तो अपने को दिख गया कि कहां से बॉन्ड टूटने वाला है। अब यहां से ये इलेक्ट्रॉन पेयर इधर शिफ्ट होगा और शिफ्ट होने के बाद आप इसको इस तरीके से कुछ समझ सकते हैं कि यहाँ पे बॉन्ड बन गया और यहाँ पे प्लस चार्ज आ गया। अब इसी को मैं संस्कारी तरीके से, नॉर्मल तरीके से दिखाता हूं तो यहाँ पे ऐसे प्लस चार्ज आ जाएगा। सो रिंग एक्सपेंशन में डाउट यही आता है कि सर प्लस चार्ज कहां से कहां गया। अरे भाई वन टू शिफ्ट है तो बगल में ही गया, और जहां पे प्लस आएगा उसी जगह से तो बॉन्ड टूटेगा और बॉन्ड टूट के उधर चला जाएगा।
नेक्स्ट, वीडियो को पॉज कीजिए और इसको ट्राई कीजिए। I think you can do it, आप इसको कर सकते हो, है ना। तो भाई ये इलेक्ट्रॉन पेयर यहां जाएगा, ये ऐसे बॉन्ड बनेगा, तो यहां पे इसको रिंग का साइज फाइव से हो जाएगा सिक्स और इस पॉइंट पे प्लस आएगा। So that's how it is to be done. इस तरीके से किया जाता है और ऐसे बन जाता है। बात समझ में आ रही है सभी को? तो it becomes very very easy. Ring expansion कैसे होता है, आई थिंक इस छोटे से वीडियो के बाद आपको कभी डाउट आना नहीं चाहिए, है ना। आपको दिख जाना चाहिए कि रिंग एक्सपेंशन कब कब करना है, ठीक है। अब लेकिन यहीं पे मान लीजिए हमारे पास रिंग का साइज ऑलरेडी सिक्स है और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, तो अब यहाँ पे बताइए रिंग एक्सपेंशन किया जाएगा कि नहीं, होगा कि नहीं, होगा या नहीं होगा? नहीं होगा, क्योंकि रिंग का साइज ऑलरेडी क्या है, सिक्स है। तो यहाँ पे लेकिन कोई शिफ्टिंग होगी क्या, सोच के बताइए। Will some shifting take place? Yes guys, shifting यहां पे होके रहेगी। यहां पे जो हाइड्रोजन आपको दिखाई दे रहा है ये शिफ्ट होके यहां पे प्लस चार्ज आ जाएगा, बात बन जाएगी। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो रिंग एक्सपेंशन यहां नहीं होगा। तो यार देखिए, प्रैक्टिस शीट के लिए ATP star Kota टीम के सीपीपी डीपीपीज के लिए फ्री डाउनलोड करने के लिए एटीपी स्टार ऐप पे जाइए, वेबसाइट पे जाइए और वहां पे आपको स्टडी मटेरियल मिल जाएगा बहुत सारा, ठीक है। उसका फायदा जरूर उठाइए, है ना। और बाकी भी ऐप में बहुत सारे फ्री फीचर्स हैं, उसका फायदा उठाइए आप। उसके अलावा यार ये बुल्सआई वीडियोस कैसे लग रहे हैं आपको, लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा यार, उसी से ही कॉन्फिडेंस बढ़ता है, मोटिवेशन आता है आगे और भी कंटेंट लाने के लिए। एंड कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि भाई अगला टॉपिक आपको कौन सा चाहिए, जिस पे मैक्सिमम लाइक्स आएंगे वो वीडियो मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। Okay guys, hoping that you love this series. And ring expansion के लिए समराइज कर देता हूँ, थ्री, फोर या फाइव मेंबर रिंग के बगल में अगर प्लस चार्ज आएगा तो रिंग एक्सपेंशन हम लोग करेंगे। बस एक पॉइंट और ध्यान रखना है कि जब रिंग एक्सपेंशन करो तो करने के बाद alpha hydrogen should increase significantly, है ना। Alpha hydrogen should increase significantly, या तो इंक्रीज हो, बस इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। तो कुछ स्पेशल केसेस हैं तो वो कभी क्वेश्चंस करेंगे तब अपन देखेंगे। Hoping that you love it. Bye bye, take care and keep preparing well.